आज से संसद का बजट सत्र शुरू हो रहा है और राष्टपती रामनात कोबिन ने संसद में सदन के संसद के दोनों सदन को संबोधित किया है और अकुबदादी के संसद के सेंट्रल होर में राष्टपती ने अपने अभिभाशन में कहा कि इस बार समविधान की सर्तरवी वर्षगांट मनाई जाएगी उन्हेंने कहा कि सरकार ने देशवासियों का भरोसा जीता है और साथी साथ उन्हेंने कहा है कि कोई भी नागरिक बुनियादी जरूरतों से बंचित नर है इसके साथ रामनाथ राष्टपती रामनाथ कोविन ने कहा कि देश में नौ करून से ज्यादा सोचालियों का निर्माण हुआ है और इस साल दो अक्टूबर तक देश को पून स्वक्ष बनाने का संकल्प लिया गया है और आर्थिक नियाए के आदर्सों के साथ आगे बढ़ रहा है मेरी सरकार के प्रियासों में शोषण की राजनीती के विरुद्ध जन चेतना की मसाल जलाने वाले डक्टर रामनोह लोहिया के समानता पर आधारिप समाज के प्रती आस्था इस पस्ट दिखाई देती है बर्स 2014 के आम चुनाओं से पहले देश एक अनस्चितता के दोर से गुजर रहा थ है चुनाओं के बाद मेरी सरकार ने कारभार समालने के साथ ही एक नया भारत बनाने का संकल प्रिया एक ऐसा नया भारत जहां बिवस्थाओं में अधूरापन और अकरमनता ना हो जहां व्रिस्टाचार ना हो जहां अस्वक्षता के लिए कोई स्थान ना हो पहले दिन से ही मेरी पारदर्सी सरकार का धे था कि सभी देश और बड़ी खबर पतना से जहां गुपतेश्वर पांडे को बिहार का नया डीजीपी बनाया गया है और इससे पहले वो एकाडमिक डीजी थे तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं या फिर जिस तरीके से वो उनकी ट्रेनिंग थी उसके वो डीजी थे तो बड़ी ख़वर पटना से जहां गुपतेश्वर पांडे विहार के नए डीजी पी बनाये गए हैं और गुरी विभाग ने अधिसूचना जारी कर इसकी घोश्रा की है और इस ख़वर पराधिक जानकारी के साथ जुड़ रहे हैं हमारे समवधाता विक्रांत विक्रांत जिस तरीके से गुपतेश्वर पांडे को डीजी बनाया गया है क्या लगता है क्या उनसे बाचीत हो पाई आपकी क्या कहना है उनका बिल्कुल विक्रांत विक्रांत बड़ी लंबित ही डीजी पी बनने वाले अधिकारियों की लेकिन उसमें से गुपतेश्वर पांडे का चैन क्या गया है क्या आपको नहीं लगता कि एक तरीके से चोकाने वाली बात भी यह रा रही है क्योंकि फियरिस्ट काफी लंबी थी लेकिन उसमें गुपतेश्वर पांडे का नाम भी लिस्ट में शामिल था फिलाल तमाम जनकारियों के लिए विकरान था अपका बहुत बहुत धन्यवाद तो यह थे हमारे समधाता विकरान जो अधिक जनकारी दे रहे थे तो आपको एक बार फिर से बता दे कि बड़ी खबर आ रही है पटना से जहांपर बिहार के नए डीजीपी की घोशना कर दी गई है और गृविभाग ने इसकी अधिसूसना जारी करते हुए गुपतेस्तु और पांडे को बिहार का नए डीजीपी घोशित किया है और राजधानी पटना से सटे बिहटा थाना कुशित्र में लग रहे महा जाम से लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है और इसको लेकर पटना पुलिस ने जगा जगा पुलिस चेक पोस्ट तयार करवाए हैं लेकिन समस्या से निजात नहीं मिल रही है आपको बता दे कि जाम की वज़ा से ट्रक चालक दो दिनों तक अपनी जगा से बैठे रहे हैं और जाम खुले का इंतजार करते नजर आ रहे हैं वहीं पॉलिस के पर पैसे लेकर ट्रक को पीछे और आगे करवाने का भी आरोप ट्रक चालकों ने लगाया है और यह नजारा आम है यह आप जैसे ही उस तरह से बीटा से कोई लिवर पुरुक की तरफ बढ़ेंगे या फिर जिदर भी बढ़ लें ट्राफिक जाम एक परिशान जो भी लोग हो रहे हैं उनको मुक्ती मिल पाए लेकिन जो तस्वीरे आ रही है सामने लगतार जो कोईलवर है वो जाम रहता है और ट्रक चालक एक एक दिन कहले या दो-दो दिन तक अपनी जगा से हिलती नहीं है जिस तरीके से वहां पर जाम की समस्या आया रह होती है और भागरपूर लोग सभाज चुनाओं को लेकर डियाइजी ने किया परशासनिक अधिकारियों के साथ बैठक की है और आपको बता दे कि भागरपूर बांका और नौगचिया के एस पे इस बैठक में शामिल हुए है वहीं बैठक के दौरान मुख्य रूप से शांति पूर्ण चुराव कराने को लेकर एवं नक्सल प्रभावी कुषेत्रों एवं दियारा च्छेत्रों के विशेश चुरक्षा विवस्ता की जाने के लिए यह बैठक की गई है और समस्तिपूर जीले के हसनपूर थाना कुषेत्र के मिल रोड में बुद्वार की देर्शाम अग्यात अपराधियों ने स्त्रमण कुमार की गोली मार कर हत्या कर दिया है वहीं अस्तानी ये लोगों की मदद से घायल को पीएसी हसन पूर लाया गया जहां पराथमिक उप्षेयर के बाद गंभेयर अस्तिती को देखते हुए उसे दूसरे अस्पताल में रेफर कर दिया गया है वहीं आपको बता दे के फुलस फिलहाल जो घटना अस्तल पर गोलियां गिरी थे उसके खोकियों को बरामत किया है और फिलहाल मामने की चार्च कर रही है और भागलपूर के हभीबपूर थाना कुशित्र के सालेपूर में एक व्यवसाई के घर पर अपराधियों ने खुले आम हतियार से हमला कर दिया और आपको बता दे कि गनीमत रहे कि अपराधियों को हतियार के साथ है घर वाले ने धर्द बोचा जिसके बाद हवीपूर थाने की पुलिस को इसकी सूचना दी गई वहीं घटना अस्तर पर पहुंचे पुलिस के ने अपराधियों को अपनी कब्जे में लेकर फिलालागी की जांस शुरू कर दी है और पलामू जिले में अपराधियों का होसला इन दिनों लगतार बढ़ता जा रहा है अपराधियों दिन्दहारे लूट जैसी घटनाओं को अंजाम देते हुए नजर आ रहे हैं और घटनाम देकर जो अंजाम देकर फरार भी हो जाते है वहीं पुलिस हाथ पर हाथ जा रहा है कि बैंक से एक जो महिला है वो एक लाग पचास जा रुपे के साथ अपने घर जा रहे थी और इसी दोरान उससे हुसाइनाबाद और हैदर नगर के मुख्यसणक के पास से दो नवाक नकाप पोस्ट बाइक सवारों ने अपराधियों ने फिल्मी अंदाज में लूट की घटना को अंजाम दिया वहीं घटना के बाद इसकी प्राथिमी की दर्ज कराए गई है वहीं पुलिस की माने तो वो फिल्मा में कि जाच कर रही है और अगली ख़बर बगहा से जहां महिला नकसली नीशा मांजी को स्टीएफ ने जिला पुलिस के साथ जोईन आपरेशन करके गिरिफतर किया है बताय जारा है कि निशा मुख्या मनोज सिंह हर्ट्या कांट की मुख्या अभियूक्त है जिसे हर्ट्या के बाद लगतार पुलिस तलास कर रही थी और निशा माधी ने एरिया कमांडर से शादी रचाकर नकसली संगठन में शामिल भी हुई थी बगहा अग्जिला की निशाफवारी नाम की बाद की है जो पूर में करिब ग्रसान में शामिल हो गए थी उसकी शक्री भूमी का रह रही ठीक शेटर में जगत अगस्त महीने में एक अगस्त अगतना घटितुई थी वादम की नगठाना शेटर में अप्तिया का अप्तिय कर दी कुई थी उस कांड़ में ये प्रात्मी की अविक्त भी है तो फिलाल खबरों में इतना ही लेकिन ऐसी इतमाम बड़ी खबर से अप्डेट राने के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक पर लाइक करें और आप में ट्वीटर पर फॉल जर करें, नमस्कार